हुआ हेलो गाइज गुड मॉर्निंग एंड वेल्कम बैक तो माइ न्यू ब्लॉग तो गाइज आज जा रहा हूं बहुत टाइम के बाद मॉर्निंग वाग पे तो फिलहाल हूं मैं अभी अपने घर पे और पहले जाता हूं बैवोग के पास और उसके बाद देखते हैं कहां तो गाइज मैं पहुंच चुका हूं त्रवेणी घाट और यहां मुझे बैवोवी मिल चुका है हम आ चुके हैं त्रवेणी घाट पे और यहां से घंगा दर्शन करेंगे उसके बाद मेरें ड्राइव जाएंगे मॉनिंग वाक पे प्राइब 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 प्रा तो यह हम आचुके हैं आस्ताफत और आस्ताफत पर देखिए किस तरह से लोग कोई यहां पर ध्यान लगा रहे हैं तो कोई कर रहे हैं मलब अगर आपको शांती चाहिए पूर्ण रूप से शांती चाहिए तो हर कोई यहीं गंगा किनारे आके और अपने मन को शांत करता है यहां पर होने वाला है सन्राइज और हम इसलिए रुके देखिए यहां से सूर हो जाए और हम इसको कैप्चर करें कि आज मौसम भी थोड़ा खराब सा लग रहा है लगता है शायद बहुत दिनों के बाद आज बारिश हो सकती है कि अधर में हो रही है वारिश वारिश वासर है है तो बहुत हो रही है अधिक जब ही मिले थे यहां पर बाबाजी लोग और वो पूछ रहते कि इंस्टा 360 से किस तरीके की वीडियो आती है तैसे दिखते हैं तो हमने थोड़ा सा उनको दिखाया और यह आपको दिखना होगा वीडियो में तो वाइश संराइज हो चुक है हम भी थोड़ा आगया चुक है वैसे इस रास्ताव हमें अभी हमें मैरिंड्राइब में यह आगे चलती रहती पूरी मैरिंड्राइब कर देंखंग में 3-4 किलो मेटर और बीच में इसमें साही घाड पड़ता है उसके आग अगर आप और चाते हो तिलक रोड से थोड़ा आगया कि तो आप 72 सीडी से भी आप नीचे आ सकते हैं अरी ड्राइब के कई रस्ते हैं आप साही घाट से आ सकते हैं और बहतर सीडी से आ सकते हैं यह हम अभी स्री गंगेश वर बजरंग महादे मंदिर 72 सीडी के पास जो की यह आस्तापत पर ही है और यह देख सकते हैं मंदिर का द्रिश्य मंदिर का गेट नीचे से हैं गंगा जी की परफ से फिलाला को यहां से दिखा रहे हैं झाल झाल जोते हैं जोते हैं जोतो Hä Ark जोते हैं जोते हैं सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें तब तक के लिए गुट बाई तक के लिए गुट बाई